प्रेंगिंग इंटन तुमने मेरे ड्रक्स फैक्टरी के अंदर आग लगा कर मेरी ये हालत कर दी लेकिन अब मैंने जो तुम्हारे लिए इन्वेंशन किया है उस वैपन से तुम्हारा पुरा सातों पुर्ष्टों को मैं ऐसी हालत कर सकता हूँ अब मुझे और इंतजार नहीं होता आखिर अभी कितना वक्त लगेगा मेरे वैपन को रेडी होते में मैं देखना चाहता हूँ मेरा वैपन अभी कब तक रेडी होगा अब आप इसे पी सकते हैं और पीने के बाद आप किसी भी इंसान की कौपी कर सकते हैं साथ ही साथ उसकी अवाज भी इस लिक्विट को पीने के बाद आपकी सरीर में थोड़ी बहुत कपमाना यह भैसूस होगी लेकिन आप डरियेगा मत थोड़ी देर में आप इसको पीने के बाद किसी भी बंदे के सरीर को कौपी कर सकते हैं और उसके चेहरे को अवाज को चाल ढाल सब चीज़ को मेरा इन्वेंशन रेडी हो चुका है ऐसा इन्वेंशन किसी भी ने कहीं किया होगा इसलिए तुम सभी को मरना होगा यह क्या सर्ड आप हमें मारेंगे बिल्कुल क्योंकि यह इन्वेंशन दुबारा नहीं होना चाहिए यह सिर्फ खास मेरे लिए ही होना चाहिए शेड़ आप मुझे मत मारिये मैं आपके बहुत कमा सकता हूँ आज के बाद मुझे ये इसके बाद किसी चीज़ की जरुएत नहीं पड़ेगी तुमारी भी नहीं चलो अब मैं इस लिक्विट को पी लूँगा और पीने के बाद माइकल की बाड़ी में जरुआ चाओंगा क्योंकि माइकल की बाड़ी में गुसके फ्रेंकलिन को मारना बहुत आसान है ये क्या इस सैंटिश ने तो बोला था पीने के बाद आप किसी का भी रूप ले सकते हैं लेकिन मेरे बाड़ी में कच कही हो रहा अब मैं बिल्कुल ठीक हो चुका हूँ और मेरी आवाद भी बिल्कुल माइकल की जैसी हो चुकी है अबे शाड़े यहाँ पे क्या कर रहा है रहे तू इसके अंदर तू कैसे गुज़ गया साले मुझे नहीं पैचानता है पैसे किस बात का लेता है तू मैं आ रहा हूँ फ्रेंक्लीन चौप मैंने तुम्हें पहले भी बहुत बार समझा चुका हूँ कि तुम घर में पोटी मत क्या करो किसे दिन मैं तुम्हें घर से इकाल दूँगा बाई साब कल्वे तू मुझे घर से इकालेगा तेरी इतनी हिम्मत चौप मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं तुम्हें घर से इकाल दूँगा समझ मैं आया तुम्हें तो फिर ठीक है कलवे, अगर तु इतना ही बोलता है तो मैं घर छोड़के खुश चला जाओंगा आज के बाद लोटके तेरे घर में कभी नहीं आओंगा और रही बात ये पोटी की, तो ये तो मैं रोज खुश चाफ करता था अच्छा ठीक है, अभी ज़्यादा बकवास मत करो, चुच्छा सोजाओ जाके मैं नहीं शोओंगा, मेरा समय हो चुका है अब मैं इस घर में एक पल नहीं रुकूंगा चलवे, आज के बाद तु चौप को भूल जाएगा चौप कौन था, ये तुझे याद नहीं रहेगा ठीक है ठीक है जाओ ठीक है कलुए, तुझे छोड़ूंगा नहीं मैं और वैसे भी जिस घर में मेरी इज़्यत नहीं वहाँ मैं रहना पसंद नहीं करूंगा आज के बाद इस खर के अंदर दुबारा कभी नहीं लोटके आऊँगा मैं ये क्या पागल हो गया चौप, हर वोक्त इतना ज़्यादा चिर्चला क्यों हो गया यार ये अरे फैवे, वह ज़्यादा चिर्चला नहीं हो गया है तुम उसे बहुत ज़्यादा ही डाडते हो, इसलिए वह गुसा हो गया है क्या मैं ज़्यादा डाडता हूँ उसे? बहुत खूब, हर बार मैंने फ्रैंकलिन को मारनी की कोशिस की है तो उसे बचाने के लिए उसका वफादार कुद्धा, चौप उसको बचाता था करना होगा, तभी फ्रैंकलिन उस चौप को मारेगा आइडिया, फ्रैंकलिन, अरे दोस्ट, फ्रैंकलिन कीतर हो यार, इतने दिनों से तुम मिले नहीं अरे क्या बोलड़ माइकल, अभी थोड़े दिर पहले तो तुम आया ही थे हापे अरे वो मेरा मज़ा करने का तरीका था, वो बताओ चौप कहा है चौप तो घर के बाहर आया था, यहाँ पर अभी चौप कहा चला गया वो काफी गुसा हो गया यार मुझसे फ्रैंकलिन, बहुत बड़ी ख़वर है, वो चौप नहीं है क्या, क्या मतलब चौप नहीं है मतलब कि तुमारा एक पुराना दुस्पन था, याद है बगगा, जिसके फैक्टरी में तुमने आग लगा दिया था और उसका चेहरा जल किया, और लेकिन वो जिन्दा बच किया आज उसी ने एक इंवेंशन किया है एक ऐसा सिरफ का इंवेंशन, जिसे वो पी के किसी की भी बाडी का फॉर्म में बदल सकता है वो चौप की बाडी में ट्रांसफर हो चुका है और उसने चौप को कहीं चिपा दिया है क्या, इसका मतलब जो चौप इतनी अजीफ हरकते कर रहा है यह चौप नहीं कर रहा है यह बगगा है बिलकुल सही समझे ओ माई गॉड गाइस इतने दिनों से मैं बोल रहा हूँ कि चौप ऐसे अजीफ से हरकते क्यों कर रहा है इसका मतलब यह चौप है ही नहीं बाई साब कल्यों को मैं कुछ जादा ही चड़ा बढ़ा के बोल दिया वैसे भी रहना तो मुझे कल्यों के पास ही है तो कल्यों है तो मेरा भाई हुआ वैसे भी इतना तो चलता है कल्यों से चलकर माफी मांग लेता हूँ वापस कल्वे ने तुम्हें बहुत बार माफ़ी दिया, इस बार भी दे ही दिखा, अब भाईसा माईकल यार, तु यहाँ पर क्या कर रहा है, यह, चौप मुसे दूर रहो, चौप, तु दूर है, चौप मुसे, यह क्या बाईसा यार, तू मुझे ऐसे बोल रहा है माईकल, तू त तो इतना इतना तो चलता यार मैं तरसे माफी मांगने आया हूँ माफ कर देना तोड़ा अला यार माइकल मेरे को तेरे सरीर से अजीब सी बदबू आ रही है दूर रहो मुझसे चौप तुम्हें कुछ नहीं पता यहां से हटो मेरे बॉडी से हटो ठीक है वाइस साथ तू मुझे बड़ा अजीब लग रहा है दच चौप दूर रहो मुझसे मैं लात मार दूंगा वाईस साथ यार माइकल को यह क्या हो गया है तो पड़ता पड़ता लग रहा है प्रेंक्लेन इसके बातों में मत आना माइकल अजीब अजीब अगरते करना बंद करो वैसे भी चीज दिखाने वाला हूं जिसे देखके तुम इलकुल सर्प्राइज हो जाओगे यह क्या कर रहे हो इस जोब को लेकर तो कहां जा रहे हो इसे तो मारना था हम लोगों को यह तो तुम भूल गया तुमारा दुस्मन बगगा है मुझे पता है माइकल इससे लिए तो मैं इ प्रेश्टिंग सा जगह दिखाने माला हूं मैं छल्क के मज़ा आईगा थो ऐसा जगह पे तू लेकर आया मैं देने नहीं पर पर ऐहले कभी आध़ा नहीं हूं यह पर बैर बाईचाब कलवे तू अजीब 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 अरक्ते करना बंद कर भाईई तूझे ये गलत सामी किस ने बता दी मुझे माईकल ने बताया अब माईकल ने बिलकुल अच्छे से पता किया है तुम्हारा पुराना इंवेंशन सब कुछ में पता चल चुका है तुम चुप चाप से मुझे बचा दो चौप कहा है वर्ना मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं बगगा फ्रैंक्लिन इतना भी टाइम वेस्ट मत करो तुम सीग बोल्ड है माइकल ये लो बगगा अब भी मेरा पुराना दुस्मन बगगा मैं तुझे छोड़ूँगा नहीं ये ले काईज ये एक बहुत बहरूपिया इंसान है जो मेरे चौप के नकल करने आया था लेकिन मैंने इसे बख़ लिया है और अभी ये बचेगा नहीं मार दिया मैंने इसे लेकिन मुझे पता है चौप मुझे कहा मिलेगा बगगा का एक पुराना अड़्डा है जरूर बगगा ने उसको वहीं पे छिपा कर रखा हो चौप को चलो माइकल जली से चलके चौप को वापस लेके आते हैं क्या बात है ये क्या हुआ है माइकल तुम इतने जोर जोर से क्यूं हस रहे हो अभी अभी तक नहीं समझ पाए क्या नहीं समझ पाए माइकल तुम इसे बुरी तरीके से क्यूं हस रहे हो कहां जा रहे हो माइकल कुछ तो बताओ वित्ता नहीं समझे, बगगा चौप नहीं था, बगगा तो मैं हूँ, यह देखो, मैं हूँ असली बगगा, गाइस, यह क्या, यह माइकल नहीं था, अरे, बोग जौप बगगा मैं तुम्हें छोड़ूंँगा नहीं, अब क्या करोगा फ्रेंकली मुझे पकड़के, अब म फुज़त तुम नहीं मार पाओंगे तुम ने बचाने वाले चॉप को मैंने मर दिया यह क्या गाइस ? यह मेरे चे कितनी बड़ी गलती हो गई मेरा दुस्मन बग्गा माइकल के भेस में बन कर और उसने मुझे गाइस चौप के खिलाब बढ़का दिया और मैंने चौप को मार दिया कितनी गोली चलाओगे फ्रेंक्लीन तुम मुझे नहीं मार सकते अब देखो मैं गया यह क्या गाइस अरे यार मैंने इसको इतनी साधी गोली मारे लेकिन इसे कुछ भी फरक नहीं पड़ा और इसके पास कोई पावर होनी के वोज़े से यहांसे गायब भी हो गया अब भी बग्गा ने मिर को बहुत बड़ा धोका दिया है गाइस माइकल बनके और मैंने चौप को मार दिया फ्रेंक्ल बैया चौप की साथ से नहीं चल ले हैं अब यह क्या गाइस मेरे से कितनी बड़ी गड़बड हो गई यह नहीं होना चाहिए था बग्गा मैच में छोड़ूँगा नहीं इसका बड़ा मैं लेके रहूँगा गाइस अभी मेरे से बहुत बड़ी भूल हो चुकी है इसके लिए तो गाइस मैं बड़ा लूँगा जरूर लूँगा वैसे आप लोग को एक्स का नेक्स पार्ट चाहिए होगा तो आप लोग कॉमेंट करके बताइएगा जरूर तो मैं नेक्स पार्ट भी लेके आँगा जली से चनल पर निव आएँगा तो सब्सक्राइब कर लीजे गाइस तक लिए गुड़ बाई